तो फाइनली कहते हैं हाथी के दांत दिखाने की ओर और खाने की ओर होते हैं, और ऐसे ही हैं हमारे डायरेक्टर राजकुमार हिरानी, जो कि अपनी मूवीज के टीजर और ट्रेलर में कुछ ज़्यादा पिक्चर के बारे में रिवील नहीं करते। यानी कि हमने डंकी मूवी के टीजर और ट्रेलर में जो कुछ देखा है वो एक छोटा सा हिंट था मूवी के लिए, लेकिन अगर आप इस मूवी को देखोगे तो आप इस मूवी को देखने के बाद स्टैंडिंग ओवेशन देने के ऊपर मजबूर हो जाओगे। यस, यानी कि आपके मुंह से सिर्फ एक ही शब्द निकलेगा, वो है आउटस्टैंडिंग। यस, यानी कि इस मूवी के अंदर हमें कॉमेडी, ड्रामा, रोमांस, थोड़ा बहुत एक्शन और उसके साथ साथ जो इमोशंस हैं वो तो भरपूर लेवल पर देखने को मिलते हैं। और भाई साहब इन सभी चीजों को मिलाकर एक क्लासिक और मास्टरपीस मूवी बनती है जो कि डंकी ऑलरेडी डिजर्व करती है। यस, यानी कि डंकी एक मास्टरपीस क्लासिक मूवी और भाई साहब इस मूवी के अंदर राजकुमार हिरानी का जो जादू है वो पब्लिक को लास्ट सीन तक बांध कर रखता है। यस, यानी कि अगर आप इस मूवी को देखोगे तो आपकी आंखों से आंसू जरूर निकल आएंगे। यस, यानी कि एक से बढ़कर एक इमोशनल डायलॉग हमें देखने को मिलता है और भाई साहब वहां पर जो सीन्स होते हैं वो बहुत ही ज्यादा कमाल के हैं। यस, ऐसा लग रहा था कि सच में कोई लोग डंकी लगा रहे हैं, यानी कि इलीगल तरीके से किसी दूसरी कंट्री में जा रहे हैं और हम उन्हें लाइव बैठकर देख रहे हैं। उनके ऊपर जिस तरीके से भाई साहब मुसीबत आती है, किस तरीके से वो अपने आप को हैंडल करते हैं और किस किस तरीके के वो रास्तों से भाई साहब होकर किसी दूसरी कंट्री में दाखिल होते हैं। यस, यानी कि एक एक सीन्स को बहुत ही कमाल तरीके से शूट किया गया और वहीं जो वाटर के अंदर विजुअल वाले सीन थे वो भाई साहब बहुत ही ज्यादा कमाल के थे। यस, यानी कि उन विजुअल ने मेरा दिल जीत लिया। और पर्सनली मैं बताऊं ना तो इस मूवी के अंदर एक एक सीन को बहुत ही ज्यादा बारीकी से शूट किया गया है और प्रॉपर सर्च कर कर एक एक सीन को भाई साहब लिखा गया है। यस, यानी कि इस मूवी के ऊपर बहुत ज्यादा मेहनत की गई है, क्योंकि भाई साहब जो डायलॉग्स हैं, जो इस मूवी की राइटिंग है वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। और वहीं अगर बात करें इस मूवी की स्टोरी के बारे में तो आप सभी को बता दूं कि जितना ज्यादा सिंपल हम इस मूवी की स्टोरी को समझ रहे थे उतनी ज्यादा सिंपल इस मूवी की स्टोरी नहीं है, बल्कि इस मूवी के अंदर हमें एक बहुत बड़ा सबक भी देखने को मिलता है। यस, यानी कि ऐसा नहीं है कि आप इस मूवी को देखोगे तो सिर्फ एंटरटेन होकर या इमोशनल होकर थिएटर से बाहर निकल आओगे, बल्कि एक पूरा और प्रॉपर एक सबक आपको इस मूवी से मिलेगा। तो दोस्तों वहीं अगर बात करें इस मूवी के सॉन्ग्स की तो सॉन्ग्स जो हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से सेट किए गए हैं। जहां पर सॉन्ग की जरूरत होती है वहां पर हमें सॉन्ग्स देखने को मिलते हैं। यस, यानी कि जो फर्स्ट सॉन्ग है लुट पुट गया वो आपको फर्स्ट हाफ में ही देखने को मिलेगा। ये मैं कोई स्पॉइलर नहीं दे रहा, ये सभी को पता है। यस, यानी कि कॉमेडी सीन्स जहां पर आते हैं वहां पर वो हमें सॉन्ग देखने को मिलता है और वहीं इंटरवल तक जाने तक भाई साहब इस मूवी की आप कह सकते हैं कि आप पूरे तरीके से इमोशनली इस मूवी से कनेक्ट हो जाते हैं। और आप सभी को बता दूं कि बेस्ट इंटरवल मैंने अभी तक इस मूवी के अंदर जो देखा है वो मुझे इस साल का लगा है। यस, यानी कि सबसे Best interval of the 2023 movie वो dunki मूवी का है, क्योंकि भाई साहब अभी तक हमने जितने भी मूवीज के इंटरवल देखे हैं, लेकिन पर्सनली मैं बताऊं ना तो हम सब यही कहते हैं कि इंटरवल के बाद शायद ये होगा, लेकिन इस मूवी के इंटरवल के बाद आप इस मूवी की स्टोरी को जज नहीं कर पाओगे। यानी कि इस तरीके के इस मूवी के जो इमोशनल सीन है वो हमें देखने को मिले हैं इंटरवल से पहले, और भाई साहब इंटरवल के बाद तो ये मूवी एकदम ऐसे से ऐसे हो जाती है। यस, यानी कि फर्स्ट हाफ जो कि मैं कह सकता हूँ कि एक एवरेज था, लेकिन जो सेकंड हाफ था भाई साहब उसने पूरी पिक्चर को बांध कर रख दिया। और वहीं अगर बात करें इस मूवी के बारे में तो भाई साहब ओवरऑल मूवी को देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा कमाल की मूवी है और पर्सनली मुझे ये मूवी बहुत ज़्यादा पसंद आई है। और इस मूवी के अंदर खास कर जो शाहरुख खान सर की एक्टिंग है, विकी कौशल सर का जो करेक्टर है वो भी भाई साहब आप सभी को बहुत ज़्यादा हंसाने वाला है और बहुत ज़्यादा रुलाने भी वाला है। और वहीं जो बोमन ईरानी है, जो कि आप सभी को पता है कि राजकुमार हिरानी के एक फेवरेट करेक्टर है, वो भाई साहब इस मूवी के अंदर मैं कहता हूँ उनकी जो एक्टिंग है वो बाप लेवल की। और वहीं जो तापसी पन्नू है भाई साहब उनका भी जो करेक्टर है वो बहुत ही ज्यादा कमाल का है। यस, यानी कि राजकुमार हिरानी डायरेक्टर हो और भाई साहब उस मूवी की जो स्टार कास्ट हो वो अच्छा काम ना करे ऐसा हो ही नहीं सकता। और भाई साहब इस मूवी को मेरी तरफ से 5 में से 4 स्टार की रेटिंग है। यस, यानी कि मेरी तरफ से इस मूवी को 5 में से 4 स्टार इसलिए है क्योंकि फर्स्ट हाफ में कुछ कुछ जगह पर आप ऐसा फील करोगे कि भाई साहब मूवी थोड़ी सी गिर रही है, लेकिन सेकंड हाफ में ये जो मूवी है भाई साहब अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से बांध लेती है और पब्लिक इस मूवी के साथ पूरे तरीके से कनेक्ट हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर dunki मूवी मैंने देख लिया है और मेरा जो रिव्यू था मैंने आपसे शेयर कर दिया और वहीं आपने ये मूवी देखी है, आपको ये मूवी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आप इस वीडियो को देख सकें।